हेलो एंड वेलकम गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस इस बार मास्टर वन लीग के अंदर हम लोग फाल्कन्स की तरफ से खेल रहे हैं और फर्स्ट वॉर इजीली हम लोगों ने थर्टी नाइन स्टार के साथ विन कर ली थी। अभी भी अगर हम पोजीशन देखें तो हम लोग नंबर वन के ऊपर हैं। ऑब्वियसली नंबर टू और नंबर थ्री के से हमारा मुकाबला है। नंबर टू ने थर्टी सिक्स स्टार्स किए थे अपनी पहली वॉर के अंदर और जो स्पेन वॉरियर्स हैं उन्होंने थर्टी फाइव स्टार्स किए थे। तो फर्स्ट वॉर की बेस के ऊपर अगर हम देखें तो हमें लीड है बकिया क्लैंस के ऊपर। देखते हैं इस बार कौन विन करता है। लावा लोन एक्चुअली में बांग्लादेशी क्लैन है जिनको हम लोगों ने हराया और सुबहान ने Hybrid अटैक किया था। बेसिक एक्चुअली इस वीडियो के अंदर एक्चुअली डे वन के अंदर हमारी तरफ से सारे Hybrid अटैक हैं जो कि ज़्यादा कामयाब रहे हैं। queen walk स्टार्ट हो चुकी है और टाउन हॉल के साथ दो एक्सबो हैं और दोनों ही ग्राउंड हैं। So you need a bit skills कि आप अपनी क्वीन को कैसे सरवाइव कर पाओगे। ओके, एक मज़े की चीज़ यानी एक अच्छी चीज़ कि रेज स्पेल जो है इसने फ़ौरन यूज़ कर लिया था कि क्वीन की हेल्थ को हाफ से डाउन नहीं जाने दिया। तो आप लोग भी, मुझे भी ये ट्राई करनी चाहिए कि क्वीन की हेल्थ जो है वो हाफ से डाउन ना होने पाए। फ्री स्पेल अगेन बहुत अच्छे टाइम पे यूज़ कर लिया इसने। सीसी बाहर आ चुकी है लेकिन लावा और एक सुपर मिनियन इतना डैमेज नहीं देता है जितना कि एक लावा और दो हेड हंटर देते होते हैं। क्वीन को स्टिल बहुत ज़्यादा डैमेज मिल रहा है लेकिन यूनिकॉर्न और हीलर्स अभी ज़िंदा हैं। अगेन जैसे ही हेल्थ हाफ से थोड़ी सी डाउन होने लगी इसने फिर रेड स्पेल यूज़ कर लिया था। एक एक्सपो डाउन हो गई है। ओके, Hybrid कब स्टार्ट होगा? आरसी भी डाउन हो गई है। स्कैटर शॉट क्वीन के ऊपर आ चुका है। सो अब यहाँ पे यकीनन ये आराम से अपना Hybrid जो है वो स्टार्ट कर सकता था। Hybrid स्टार्ट कर दिया है। ओके, अनफॉर्चुनेटली क्वीन डाउन हो चुकी है। क्वीन की एबिलिटी जो है वो हाफ सेकंड लेट यूज़ की थी। अब देखना ये कि ट्रूप्स और आरसी आरसी की हेल्थ काफ़ी कम है स्टार्ट में।
ट्वेल्व इलेवन ओ क्लॉक के बाद भी जो वॉल ब्रेक की थी वो बड़ी अच्छी वॉल ब्रेक की है। किंग ने जो है अंदर आके काफ़ी सारा डैमेज दिया था। फ्री स्पेल बाकी है, अभी तक यूज़ नहीं किया। आरसी की एबिलिटी अब जाके यूज़ की है। फ्रीज भी यूज़ कर लिया। खैर, सारी डिफेंसेस ऑलरेडी डाउन हो चुकी हैं और आरसी भी अभी ज़िंदा है, ट्रूप्स भी इतने सारे अभी ज़िंदा हैं। इजीली थ्री स्टार बेस वन के ऊपर सुबहान ने थ्री स्टार अटैक किया था। ओके, बेस टू के ऊपर, बेस सिक्स, बेस टू के ऊपर सामू ने अटैक किया था और अगेन बड़ा okay so queen walk again town hall की तरफ से स्टार्ट की है। सो, ये कह सकते हैं हम कि काइंड ऑफ सेफ अटैक है कि अगर आपका अटैक फेल हो भी गया तो आपको टू स्टार तो ज़रूर मिलेंगे क्योंकि टाउन हॉल तो मिल ही जाएगा। कि सिंगल टारगेट इन्फर्नो भी इधर मौजूद है, एक्सपो एक ग्राउंड है और एक एयर थी, ग्राउंड एंड एयर। अगर दोनों एक्सपो ग्राउंड होती तो फिर यकीनन डबल प्रॉब्लम होनी थी। फ्री स्पेल ज़रूरी था। एक्सपो डाउन, सीसी भी डाउन हो चुकी जाएगी। ओके, और Hybrid स्टार्ट हो गया है। क्वीन को भी इतना डैमेज नहीं मिल रहा तो यकीनन क्वीन आराम से सर्वाइव कर जाएगी क्योंकि सारे हीलर्स अभी उसी के ऊपर है। वार्डन एबिलिटी इधर यूज़ हो चुकी है और काइंड ऑफ कोर के अंदर एंटर हो चुके हैं सारे ट्रूप्स। अब हील स्पेल जो है यकीनन ईगल के पास आएगा। यस, हील स्पेल आ गया है। ओके, जो सीसी वाले जो हॉग्स हैं वो सारे के सारे इन्फर्नो टावर के ऊपर आए जो कोर के अंदर था। क्वीन स्टिल जिंदा है। आउट क्लास, ये बेस खैर आउट क्लास हुई, क्लियर हुई है। फ्री स्पेल भी बड़ी अच्छी जगह यूज़ की है। एक्सपो एंड स्कैटर। आरसी की एबिलिटी स्टिल मौजूद है। क्वीन भी जिंदा है, क्वीन की एबिलिटी भी अभी तक मौजूद है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त अटैक था ये।
सो थर्ड अटैक उमर का है जो कि मैं फीचर करूँगा। उमर ने खैर Blizzard Skybrid अटैक किया था और ब्लिजर्ड देखना यह है कि ब्लिजर्ड से इसने कौन सी वैल्यू ली थी। ऑब्वियसली टाउन हॉल तो लेना ही है, लेकिन इसने किस साइड से एंटर किया था। ओके, नाइन ओ क्लॉक से पहले बैलून डाला है, फिर लावा और फिर उसके बाद बैटल ब्लिम्प। ये क्या कर रहे हो? <laughs> एनी हाउ इसको बैटल ब्लिम्प खुद ही तोड़ देनी चाहिए थी, लेकिन ये पता नहीं टाउन हॉल के अंदर अंदर क्यों जा रहा था। सीसी में थोड़ा सा डिफरेंस है। नॉर्मली आजकल लोग क्या यूज़ कर रहे हैं कि दो सुपर विजर्ड्स और सो दो सुपर आर्चर्स, लेकिन इसके बाद सीसी थोड़ी सी डिफरेंट है। इसके अंदर क्या होता है कि हमारे पास कुछ नॉर्मल आर्चर्स, नॉर्मल गॉब्लिन्स भी होते हैं, तो इस वजह से आपके पास स्टार्ट में थोड़ा सा टाइम होता है कि अगर आप, आप अपना पहला इनविजिबल स्पेल थोड़ा सा लेट डालो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वॉर अटैक के एंड में आप लोग देख लेना कि इसने क्या सीसी यूज़ की हुई थी, क्या कॉम्बिनेशन है, क्योंकि सम टाइम होता है कि इनविजिबल स्पेल डालते वक्त थोड़ा सा हाफ सेकंड भी लेट हो जाए तो सारे के सारे ट्रूप्स जो हैं वो मर जाते होते हैं। सो ये चीज़ ज़रा अच्छी है, आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं अगर आप लोगों को, और practice, yes practice is the must, तो आप लोगों को प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एनी हाउ क्वीन और सारे ट्रूप्स जो हैं वो आ चुके हैं। सिक्स ओ क्लॉक से ये थ्री ओ क्लॉक की तरफ जा रहे हैं क्योंकि उस तरफ ईगल है, तो ईगल इनको पहले लेनी थी। इसी वॉर के अंदर मैंने भी अटैक किया था, मेरा अटैक शायद 97% हुआ था और इशू यही हुआ था कि मैंने अपने ट्रूप्स ऑपोजिट साइड से डाले थे, ईगल को मैंने सबसे एंड में लिया था, तो इस वजह से ईगल से मुझे काफ़ी डैमेज मिले। आरसी आ चुकी है ऑलमोस्ट टू ओ क्लॉक की तरफ से। इलेक्ट्रो डिफेंस को फ्रीज किया था। ओके, क्वीन ने अपनी जगह बदल ली थी। क्वीन जो है टेन ओ क्लॉक के पास फिर रही है। यूनिकॉर्न उसके पास मौजूद है, सिर्फ एक आर्चर क्वीन को टारगेट कर रहा है, इसलिए क्वीन को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आरसी डाउन हो गई है, क्वीन की एबिलिटी यूज़ हो चुकी है, लेकिन अब इतना कोई डिफेंस बचा नहीं है।
ओके, अजहरुद्दीन ने बेस सेवन के ऊपर अटैक किया था। Once again queen walk start किया टाउन हॉल की तरफ से ही। फनल बना रहा है, wall break, yes. Troop placement guys बड़ी ज़बरदस्त थी इस पर, ट्रूप प्लेसमेंट भी और स्पेल्स की प्लेसमेंट भी। इस बार फ्री स्पेल नहीं यूज़ किया इसने टाउन हॉल के ऊपर, और इसका जो यूनिकॉर्न है वो डेड हो चुका है। हेड हैंडर यूज़ किया है क्वीन को, किंग को स्लो डाउन करने के लिए, और इतनी देर में आ, जो टाउन हॉल का जो पॉइजन था वो भी ख़त्म हो चुका है। फनल इस बार इतना अच्छा बना ही नहीं था, और क्वीन चूँकि राइट साइड की तरफ आई हुई थी तो ये अपना अटैक जो था थ्री ओ क्लॉक से स्टार्ट कर सकता था। अगर थ्री ओ क्लॉक से Hybrid स्टार्ट करते तो I guess ज़्यादा अच्छा रहना था। टाउन हॉल सॉरी दो एक्सबो क्वीन नहीं डाउन कर दी हैं। क्वीन बेचारी चली जाएगी, हम ट्रूप्स की तरफ थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं। क्वीन खैर बच गई है, इन्फर्नोस ने ले लिया था। सारे ट्रूप्स जो हैं वो ऑलमोस्ट इकट्ठे ही हैं, और ये भी ज़रा अच्छी चीज़ है, ट्रूप्स ज़रा इकट्ठे इकट्ठे साथ साथ ही रहें। फ्री स्पेल अभी भी एक बाकी है। ओके, स्कैटर शॉट के ऊपर यूज़ कर लिया था। ओपोनेंट की क्वीन जिंदा है लेकिन उसको आरसी ने डाउन कर लिया। आरसी की एबिलिटी अभी तक यूज़ नहीं हुई, आरसी की एबिलिटी यूज़ कर ली है और बेस हो गई है three star. Okay, one more attack base fourteen के ऊपर रिजवान ने Hybrid अटैक किया था और सुसाइड अटैक है ये, क्योंकि आपका टाउन हॉल कोर के अंदर मौजूद है और हैवी डिफेंसेस मौजूद हैं हर तरफ।
ईगल को हमने फ्रीज इसलिए कर दिया था कि ईगल जो है वो बैट्स के ऊपर जो है वो टारगेट ना कर ले। स्टिल ये अटैक बीच में आके फंस गया था क्योंकि हमारे सारे ट्रूप्स जो हैं वो मर चुके थे, सिर्फ बैट्स जिंदा थी और आरसी, हमारी आरसी को अपोनेंट आरसी ने मार दिया था और बैट्स भी बेचारी अब मर जाएंगी। तो एक्सपो को फ्रीज़ करना चाहिए था लेकिन उसने जो एयर डिफेंस है उसको फ्रीज़ कर दिया था। बट स्टिल क्योंकि हमारी क्वीन और वार्डन दोनों जिंदा थे तो उन्होंने बाकी क्लीन अप कर लिया था। गाइस वैसे इस वॉर के अंदर तो हमारे नाइन अटैक्स थे जो कि थ्री स्टार हुए थे, आ, लेकिन अब तक हम सारे अटैक्स तो खैर फीचर नहीं कर सकते, तो आज का लास्ट अटैक मैं फीचर कर रहा हूँ। प्रोफेसर ने हामिद के ऊपर अटैक किया था एंड वंस अगेन इसने Hybrid अटैक किया हुआ है। इसने भी टाउन हॉल की तरफ से स्टार्ट किया, टाउन हॉल को पहले लेगा। बैलून्स डाले थे स्टार्ट में ताकि अगर कोई ट्रैप्स हैं तो वो ट्रिगर हो जाएं। फ्रीज पहले इसने भी नहीं यूज़ किया तो इस वजह से यूनिकॉर्न जो है वो डाउन हो चुका है। सो I don't know पहला वॉल ब्रेकर इसने क्यों यूज़ किया था, क्योंकि वो यूज़ करने की ज़रूरत नहीं थी, क्वीन को राइट या लेफ्ट पे जाना चाहिए था। तो क्वीन चूँकि लेफ्ट पे यानी मेरे लेफ्ट के ऊपर आ चुकी है तो Hybrid भी यकीनन नाइन ओ क्लॉक की तरफ से स्टार्ट होगा। यस, Hybrid स्टार्ट कर लिया है, वॉल ब्रेकर यूज़ किया है। एक और वॉल ब्रेकर यूज़ करना पड़ेगा ताकि क्वीन कोर की तरफ आ जाए। आ गया वॉल ब्रेकर, यस बड़ी अच्छी वॉल ब्रेक करेगा, thank God. Okay queen और स्टार्ट में वार्डन एबिलिटी नहीं यूज़ करनी चाहिए थी, पहले हील स्पेल यूज़ करो, फिर उसके बाद वार्डन की ability and then again heal spell. Okay, rage spell क्योंकि हमारे पास अभी बाकी थे। पॉइजन यूज़ कर लो लावा पॉप्स के ऊपर। यस, इनविजिबल स्पेल भी रखा हुआ है इसने। ये फ्री स्पेल के बजाय इसने इनविजिबल स्पेल रखा हुआ है। आरसी भी कोर के अंदर घूम रही है। सो एक्चुअली में इस टाइम सारे ट्रूप्स हैं वो कोर के अंदर ही मौजूद हैं। किंग बाहर आ गया ईगल को लेने के लिए। क्वीन कहाँ है? क्वीन भी जो है, यस, क्वीन कोर के अंदर ही मौजूद है। वॉल ब्रेक की है उसने, वार्डन को लिया उसने, इन्फर्नो को भी उसने क्लियर किया है, एयर डिफेंस भी। और सो परफेक्ट, क्वीन की एबिलिटी अभी भी बाकी है, आरसी की एबिलिटी भी बाकी है। आउट क्लास बेस को टोटली आउट क्लास किया। सो गाइज, ये थे हमारे डे वन के अटैक्स। आई होप आप लोगों को ये अटैक्स पसंद आए होंगे और इस अटैक के अंदर एक फ्री स्पेल का स्वैग भी हो गया। सो I guess one more time जो मैं करना चाह रहा था अनाउंसमेंट जो है एफ सी एल फाइव की, जो कि स्टार्ट होने वाला है सिक्स दिसंबर, यानी सिक्स दिसंबर तक अगर आप लोग खेलना चाहते हैं तो आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इस बार सिक्सटीन टीम्स के साथ हम लोगों ने खेलना है और फाइव वर्सेस फाइव है। डिटेल्स आपको तैयब जट या मेरे नंबर पे आप कांटेक्ट करके आप डिटेल्स हमसे ले सकते हैं कि आप इसके अंदर कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। So thank you, thanks for watching the video.